आज मैं जा रही हूँ नमकीन ओट्स बनाने, जिससे कि बहुत फ़ायदा रहता है खाने में, बहुत अच्छा रहता है। शरीर का जो है, जो भी मतलब मोटापा है। मैं आज जा रही हूँ ओट्स बनाने। ओट्स बनाने के लिए मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिया था, जिसमें कि तेल डाले हैं और लहसुन और मिर्ची का तड़का हम दे दिए हैं। अब ये लाल हो जा रहा है, हल्का सा भुना जा रहा है, तब मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ। अब मैं इसमें प्याज डाल दी हूँ। प्याज को हल्का ब्राउन भून लेना है। भून करके फिर मैं सब्ज़ी को डाल रही हूँ। मैं ये करीब छोटा सा एक फूल गोभी ले लिए थे, गाजर है ये, और फिर एक एक शिमला मिर्च है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ी सी हम बीन्स ले लिए हैं और इसको मिक्स कर लेते हैं। मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ। नमकीन ओट्स है, इसलिए इसमें हल्दी डालना ज़रूरी है। और फिर मैं ये इसमें नमक स्वाद के अनुसार डाल रही हूँ। इसमें जो है कि मटर करीब छोटे कटोरी से एक कटोरी रखे हैं, वो डाल रहे हैं। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं एक बारीक कटा हुआ टमाटर ली हूँ, अब इस टमाटर को डाल दे रही हूँ इसमें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें एक ये बड़ी हरी प्याज ले लिए थे, मैं वो डाल दे रही हूँ। इसको भी मिक्स कर लेना है। इसको कम से कम सब्ज़ी को आठ से दस मिनट धीमे आँच पे ढक करके पकाना है। सब्ज़ी पक गया। अब मैं करीब छोटे कटोरे से कटोरा मैं डाल रही हूँ ओट्स। ये मेरा कटोरा बड़ा था। जी, हम लोग छोटे बड़े मिला के चार लोग हैं, ये चार लोगों का है ये ओट्स। हम लोग खा करके यही सोएँगे। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। जी, पानी थोड़े इसमें ज़्यादा रहता है, इसलिए बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाता है। तो मैं पानी डाल रही हूँ और थोड़ा पानी डाल रहे हैं। तो मैंने ओट्स में पूरी तरीके से पानी डाल दिए हैं। अब इसको पकाना है। ज़्यादा देर नहीं लगता है, पाँच छः, पाँच से छः मिनट लगता है। अभी ये पक जाएगा। तो ओट्स पूरी तरीके से बन के तैयार है। ये बहुत जल्दी बनता है और ये सेहत के लिए भी सही रहता है और खाना भी चाहिए एक समय ओट्स। तो मैंने ओट्स को बनाया और आपको पूरी बनाने के तरीका बता दिए हैं। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा बना करके खा करके कि कैसा बना।